नमस्ते मेरा नाम है दिपेका सेंग गोयल यह मैसेज एक रिक्वेस्टिंग मैसेज है स्पेशली टू डेली गॉवर्मेंट अर्विन केज विवाल जी सर मेरी मम्मी जो है उनकी उमर 59 यह है और वो डेली में है मेरे फादा के साथ में और उनकी आज की जो रिपोर्ट आई है वो पॉजिटिव आई है करोडा की लेडी हारिंग होस्पिटल में उनका टेस्ट हुआ कुछ चार से पांस दिन पहले मगर रिपोर्ट जो है उनको अभी तक हाथ में नहीं दी है सिर्फ पापा को बोला कि उस रिपोर्ट की फोटोग्रेफ खीच के ले जाए और उनके पा अनामिका सेंग उनके पास फ्लाइट से गई है पर उसको भी नहीं पता था कि मम्मी की रिपोर्ट जो है पॉजिटिव आएगी क्योंकि मम्मी को सिर्फ फीवर था और टेस्ट नहीं आ रहा था किसी भी चीज़ का इसी वज़े से विदाव डॉक्टर की रिक्रूटनेशन हम दें जो हमका टेस्ट करवा दिया तो मुझे कुछ समझ नहीं आरा कि हाउ टू रियक्ट ऐसा लग रहा है कि इससे समय का पईया जो है उल्टा चलना शुरू हो गया है तो अभी सर प्रॉब्लम यह है कि मेरी मम्मी जिस फैमिली में रहती है मेरी जो जॉइन फैमिली है पहडगंज में आर्या नगर में वो कुछ 45 लोग एक साथ रहते हैं जॉइन फैमिली में मेरी दादी को भी ब्रीधिंग प्रॉब्लम हो रही है और मेरे पापा भी सेवा कर रही है आज ही उसको पता चला है कि मम्मी पॉजिटिव है तो कही सारे लोगों का टेस्ट होना ब घर पर भी रहें घर पर यह अपना एलाज करें मंगर घर पे रहने से कैसे कर ंएंगे हुनकी आर्यवली मेरे लेड़ी में कि मैं किसी कोई भी प्राइवेट हॉस्पिटल या गवर्मेंट हॉस्पिटल हम चाहते हैं कि प्राइवेट हॉस्पिटल जो अच्छा हो उसमें इलाज हो जाया उनका मगर कहीं भी किसी से कॉई गाइडेंस नहीं मिल रही है दवाईयों की कोई गाइडेंस नहीं मिल रही है किसी डॉक सब्सक्राइब करें कि बैट स्कूल है एडमिशन नहीं हो सकता है घर पर ही रखिए पर सर यह घर पर बिलकुल भी सेफ नहीं है क्योंकि 45 लोगों की फैमिली है खुदा ना खास्ता कुछ हो गया तो बाकी सब लोग भी आप समझ रहे हैं कि बहुत जादा जो है खत्रे में आ प्लीज में आपको नंबर अपने हजबन का बता देती हूं रोहित है उनका नंबर है नाइन डबल त्री नाइन डबल त्री 649679 आप प्लीज किसी भी तरह से उनको कॉंटाक करें अगर हमें कोई भी आप वह भी पॉंबे में है मैं अपनी सिस्टर का नंबर नहीं दे सकत हैं और कैसे उनका हिलाज करवाएं और बाकी सब जो 45 मेंबर्स हैं एक फैमिली के अंदर उनका कैसे टेस्ट होगा प्लीज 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 मेरे इस मेंसेज को प्लीज सीरियस से लीजिए ये मेरे पास एक आखरी ऑप्शन बचा था बहुत वक्त से कुछ चार से पांच नहीं जा रहा है तो प्लीज हेल पस थैंक यू